रोज़ रोज़ एक ही तरह की सब्ज़ी बना करके बोर हो गए हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ यूपी की बहुत ही पॉपुलर रेसिपी Matar Nimona, जिसे कि आप अगर एक बार ट्राई करेंगे ना तो आप इसके फ़ैन हो जाएँगे। बहुत ही बेसिक मसाले से बन कर के तैयार हो जाती है और खाने में इसका जो स्वाद आता है मैं आपको बता ही नहीं सकती। अगर आपने ये रेसिपी नहीं ट्राई की है ना पहले कभी तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो क्या किया है ना, सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू लिए हैं। तो ये नए वाले आलू हैं, वैसे नए वाले आलू, पुराने वाले आलू, आप कोई से भी आलू ले सकते हैं, बट जो नए वाले आलू हैं ना उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पर आलूओं को छील करके मोटा मोटा काट लिया और पानी में डाल करके रख दिया ताकि आलू जो है ना काले नहीं पड़े। साथ ही मैंने यहाँ पर मटर लिए, ये ताज़े वाले मटर हैं। इस तरह सर्दियों में जो मटर आना स्टार्ट हो जाते हैं ना तब ये सब्ज़ी बनाई जाती है। जो पैकेट वाले होते हैं ना, फ्रोज़न वाले, उनसे इसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। तो कोशिश कीजिएगा ताज़े हरे मटर लेने के। तो कढ़ाई में मैंने एक चम्मच के करीब तेल ऐड किया है। अब क्या करेंगे, तेल गर्म हो जाएगा तो जो हमने आलू काट के रखे थे ना मोटे मोटे वाले, वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे भूनेंगे चार से पाँच मिनट तक के लिए, जब तक कि आलू जो है ना फिफ्टी परसेंट तक कुक ना हो जाए। बहुत ही अलग तरह की सब्जी है जो हम बेसिक वाले आलू मटर बनाते हैं, उससे इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो अब हम क्या करते हैं कि जब तक आलू भून रहे हैं, मैं इधर बाकी की तैयारियां कर ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर मटर ले लिया है, ये तकरीबन एक कप के करीब मटर होगा। इस रेसिपी में जो मटर है हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है, तो उसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा रहेगी। एक कप मटर लिया है, उसे मिक्सर के जार में डाल लेंगे और इसे पल्स मोड में ग्राइंड करेंगे। इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं ऐड करना है और दरदरा ग्राइंड करना है, बिल्कुल फाइन नहीं करना है। हल्के से दरदरे रहेंगे ना तो इसका जो टेक्सचर है, टेस्ट है, बहुत ही अच्छा आता है। वैसे इसे ना सिलबट्टे में पीसा जाता है तो इससे उसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। अगर आपके पास सिलबट्टा हो ना तो आप उसमें ही पीसिएगा। जो आलू थे ना वो यहाँ पर अच्छे से सुनहरे हो गए हैं, बहुत ज़्यादा सुनहरा नहीं करना है, ऑलमोस्ट आपको फिफ्टी परसेंट तक के लिए यहाँ पर आलूओं को कुक करना है। उसके बाद क्या करेंगे कि हम आलूओं को निकाल लेंगे और देखिए जो कढ़ाई में तेल है ना, उसी तेल में हम क्या करेंगे कि अपने ग्राइंड किए हुए जो मटर है ना उसे हम मतलब भूनेंगे। तो यहाँ पर जो मटर का पेस्ट है ना उसे भुनने में तकरीबन पाँच से छः मिनट तक का समय लगेगा। आप मतलब जल्दबाजी मत करिएगा, आराम से यहाँ पर मटर को भूनने दीजिएगा। जैसे ही जैसे ये भुनेंगे ना ये बिल्कुल मतलब अलग-अलग से होते जाएंगे, मतलब भुरभुरे से हो जाएंगे, तो आपको पता चलेगा जो मटर है ना हमारा यहाँ पर भुन गया है।
तब तक के लिए हम क्या करेंगे, एक चटनी बना करके तैयार करेंगे जो कि हम सब्जी में ही डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया ले लिया है। देखिए फ्रेश वाले हरे धनिए हैं। क्या करेंगे कि हम इसे मिक्सर के जार में डाल देंगे। यहाँ पर जो धनिया पत्ती की जो क्वांटिटी है वो भी ज़्यादा ही रहती है, कम बिल्कुल मत डालिएगा, एक मुट्ठी भर के डालिएगा। साथ ही दो हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। आप अगर और तीखा पसंद करते हो तो एक दो मिर्ची और बढ़ा दीजिएगा। साथ ही मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया, उसे भी ऐड कर देंगे। और इसमें वैसे लहसुन भी डाली जाती है, बट मैंने आज नहीं डाला है लहसुन, क्योंकि आज देवउठान एकादशी था, इसी वजह से हम लोग नहीं खाते हैं। साथ ही मैंने इसमें चार से पाँच काली मिर्च और एक छोटा चम्मच जीरा ऐड किया है। अब क्या करेंगे कि इसे ग्राइंड कर लेंगे। आपको ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ पर पानी ऐड कीजिएगा। उसके बाद इसे अच्छी से एक चटनी बना करके तैयार कर लीजिएगा। तो ये जो धनिया है और मटर का टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है इस सब्जी में, तो ध्यान से धनिया ऐड करिएगा, मतलब क्वांटिटी ज़्यादा ही रखिएगा। अब देखिए जो मटर थे वो भी यहाँ पर भुन चुके हैं अच्छे से, चार पाँच मिनट हो गए हैं मुझे यहाँ पर इसे भूनते हुए। और देखिए कैसे ये एकदम अलग-अलग से हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे कि मटर को यहाँ पर निकाल लेंगे। बस इतना ही प्रोसेस, आपको दोनों चीज़ें आलू और मटर को भुनना होता है। बाकी जो सब्जी बनती है बहुत ही अमेजिंग होती है, मतलब थोड़ा सा टाइम लगता है, बट आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वापस से कढ़ाई में मैंने एक चम्मच के करीब तेल ऐड किया है। अब उसमें मैं डाल रही हूँ जीरा एक छोटा चम्मच, साथ ही आधा छोटा चम्मच सौंफ, एक तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च और हींग ऐड करेंगे। वैसे हींग की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है खाने में। वैसे ये जो हींग है ना, उसमें चावल का आटा मिक्स होता है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो छोटे साइज़ के टमाटर लिए, मतलब मीडियम साइज़ के होंगे, बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े नहीं हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे। मतलब बहुत ज़्यादा मसाले नहीं होते हैं, बहुत कम होते हैं। साथ ही एक पिंच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। वैसे मैंने डेढ़ छोटा चम्मच नमक ऐड किया है। बस इसमें और कोई भी मसाला नहीं ऐड करेंगे और हल्दी भी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि ये सब्ज़ी ग्रीन कलर में ही होती है। जब तक इधर टमाटर भून रहा है, मैंने दूसरे साइड पानी चढ़ा दिया है क्योंकि मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी वाले बनाना फ्राई। तो देखिए यहाँ पर जो टमाटर हैं सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, जो धनिया पत्ती वाली हमने चटनी बना करके रखी थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। अब क्या करेंगे, इसे भूनेंगे अच्छे से। तो सब्जी वगैरह हम हमेशा ही बनाते हैं और हम क्या करते हैं, मसाले को अच्छे से भूनते नहीं हैं तो सब्जी में वो टेस्ट नहीं आ पाता है जो कि हम बाहर खाते हैं। तो कोई भी सब्जी बनाए मसाले को अच्छे से भुने तभी जो सब्जी का टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आएगा। जार में थोड़ी सी चटनी लगी हुई थी तो मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और कढ़ाई में ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे कि इसे भूनेंगे जब तक कि यहाँ से ऑयल रिलीज ना होने लगे।
दो कच्चे केले लिए हैं मैंने और इससे हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी चटपटी वाली बनाना फ्राई, जो कि आप मतलब कभी भी बना सकते हैं, किसी भी साइड डिश के साथ बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही फटाफट से बन भी जाती है। तो हम क्या करेंगे, इसे काट लेंगे, छिलके के साथ ही थोड़ा मोटा मोटा काटेंगे क्योंकि बाद में हम इसे चिपटा ही करेंगे। पानी इधर उबलने लगा है तो हम क्या करेंगे कि जो मतलब केले हमने काटे थे ना वो ऐड कर देंगे, साथ ही नमक और हल्दी ऐड कर देंगे, नहीं तो जो यहाँ पर केले हैं ना काले पड़ जाएंगे इसी वजह से। और इसे आपको मतलब छः से सात मिनट लगेंगे पकाने में। और इधर देखिए जो हमारा मसाला है ना वो भी भुन गया है और इसमें से थोड़ा थोड़ा ऑयल भी रिलीज होने लगा है। अगर आप ज़्यादा तेल ऐड करेंगे तो ज़्यादा रिलीज होगा, बट मैंने बहुत ज़्यादा तेल वगैरह नहीं ऐड किया है। अब क्या करेंगे, जो हमारे मटर थे ना उसे हम ऐड कर देंगे। साथ ही मतलब तीन से चार चम्मच मैंने और मटर ऐड किए हैं क्योंकि इसमें मटर ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और हम क्या करेंगे, वापस से इन्हें एक दो मिनट तक के लिए भूनेंगे, उसके बाद इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर हल्का सा गुनगुना गर्म पानी लिया है जिससे कि सब्जी में बहुत ही जल्दी फटाफट से उबाल आ जाए। ट्राई कीजिएगा ये सब्जी, मुझे यकीन है आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू उस समय जब हमने फ्राई किए थे ना फिफ्टी परसेंट तक कुक हुए थे और अभी अब बाकी का फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो इसे हम क्या करेंगे, ढक देंगे, फ्लेम को मीडियम कर देंगे। यहाँ पर आलू मटर जो हमने बाद में ऐड किए थे वो सारे यहाँ पर पक जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो केले हैं ना वो भी सॉफ्ट हो गए हैं। हम इस तरह से चेक कर लेंगे और इसका पानी छान करके अलग कर लेंगे। आज की दोनों ही रेसिपी बहुत ही सिंपल है बट बहुत ज़्यादा अमेजिंग वाली है, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इधर जो बनाना है ना वो भी बहुत गर्म थे, लेकिन मैंने यहाँ पर इसे छीलना स्टार्ट कर दिया क्योंकि अगर मैं इसे यहाँ नहीं छीलती ना तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम होता है ना, बहुत सारी चीज़ें जल्दी जल्दी करनी होती है। ये काफ़ी गर्म थे, आप लोग इसे थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा उसके बाद छीलिएगा। देखिए उसके बाद क्या करेंगे, हम दोनों हथेलियों के बीच रखेंगे एक एक बनाना को और इसे इस तरह से दबाते हुए चिपटा कर लेंगे। आप चाहे तो किसी प्लेट या फिर कटोरी से भी कर सकते हैं इस तरह से, बहुत ही आसानी से ये चिपटा हो जाते हैं। तो हमारा जो यहाँ पर मटर वाला nimona है ना उसे उबलते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके थे। अब हम क्या करेंगे, इसे चेक कर लेंगे। तो ये ना थोड़ी रस्से वाली रहती है, अगर आप राइस के साथ खा रहे हो तो और ज़्यादा मतलब तरी रखिएगा तो और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। देखिए आलू को भी चेक कर लेंगे, आलू भी यहाँ पर अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच हम इसमें आमचूर ऐड करेंगे। मतलब आमचूर वैसे पहले ही ऐड करनी थी बट मैं भूल गई, इसीलिए मैंने लास्ट में ऐड किया है। ये सब्जी मस्ट ट्राई वाली रेसिपी है, अगर आप एक बार इसे ठंड में ट्राई करेंगे ना तो आप लोग बार बार इसे ट्राई करना चाहेंगे। वैसे देखिए इसे मतलब खाने का असली मज़ा राइस के साथ ही आता है, बट मैंने आज राइस नहीं बनाया है।
क्योंकि आज देवउठान एकादशी था और हम लोग के यहाँ राइस, प्याज, लहसुन ये सब नहीं बनाई जाती है। बट आप लोग इसे ज़रूर से राइस के साथ ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। पैन चढ़ाया मैंने, उसमें थोड़ा सा तेल डाला है और जो हमारे केले थे ना उसे हमने डाल दिया है और इसे दोनों साइड अच्छे से रोस्ट करेंगे। कम ही तेल में बनाएंगे ना तो भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्रिस्पी बन करके तैयार होती है। इधर मैंने आटा भी गूँथ लिया है। देखिए यहाँ पर जो केले हैं ना अच्छे से दोनों साइड इसमें अच्छा सा कलर आ गया है। अलटते पलटते से सेक लेंगे। तो अभी तक मैंने इसमें कोई मसाला वगैरह ऐड नहीं किया है। अब मैं इसमें ऐड करी हूँ दो चम्मच दही भल्ला मसाला, जो कि मैंने कल ही बनाया था। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। अगर आपके पास दही भल्ला मसाला नहीं होना तो नॉर्मली आप चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिएगा और इसे टॉस कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो बनाना फ्राई है ना वो बन करके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है इसका टेस्ट, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और फटाफट से बन भी जाती है। अब मैं यहाँ पर बनाऊंगी रोटियाँ। तो बहुत लोग बोलते हैं कि आपकी रोटियाँ तवे में बहुत ही अच्छे से फूल जाती है, तो आप ध्यान रखेंगे ना तवे को बहुत ज़्यादा मत गर्म कीजिएगा और दोनों साइड रोटियों को मतलब थोड़ा-थोड़ा ही सेकिएगा। उसके बाद पलट करके इसे कपड़े से हल्का-हल्का दबाते हुए फुला लीजिएगा। रोटियां तवे में भी बहुत ही अच्छी से एकदम फूली फूली बन करके तैयार हो जाती है। रोटियों को रैप करने के लिए मैंने यहाँ यूज़ किया Oddy Uniwrap, क्योंकि इसमें रोटियां लंबे समय तक सॉफ्ट रहती है, कोई भी हार्मफुल केमिकल मेटल नहीं है, तो आप आराम से इसे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी दे सकते हैं। ये रहा बहुत ही डिलीशियस वाला matar ka nimona, मस्ट ट्राई रेसिपी है इस ठंड में। और अगर आप लोग इसे ट्राई करते हैं ना तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी खाने में। वैसे मुझे यकीन है कि अगर आप लोग इसे एक बार ट्राई करेंगे ना तो बार-बार बनाना चाहेंगे, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनती है। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।